Manish ji, thank you so much for speaking to us. Finally ऐसा लग रहा है कि एक फोकस है, अब एक डिबेट अब शुरू हुआ है एक न्यू नेशनल Education Policy पे। छह साल लगे सरकार को इस पॉलिसी पे आने के लिए। आपको एक डेढ़ दिन का टाइम मिल गया, अब आपने पढ़ भी लिया, मैं देख रहा हूं आपके सामने रखी भी हुई है। क्या आपको लगता है पांच प्लसेस और पांच नेगेटिव्स हैं इस पॉलिसी के अभी तक जो आपने पढ़ा?
पांच पांच करना थोड़ा सा टिपिकल है, पर इस पॉलिसी में बहुत सारी अच्छी बातें कही गई हैं। सबको एक जैसी एजुकेशन मिलनी चाहिए, क्रिटिकल थिंकिंग बच्चों के अंदर डेवलप होनी चाहिए, ये सारी अच्छी बातें हैं, लेकिन करेंगे कैसे ये मिसिंग है। ऑल गुड थिंग्स हैं वो इस पॉलिसी में मिल जाएंगे आपको कि जो आप शिक्षा पे जो अच्छी अच्छी बातें करते हो, ऐसी होनी चाहिए वैसी होनी चाहिए, वो हमने यहाँ पे लिख दिया है, लेकिन उसको हम करेंगे कैसे वो मिसिंग है। लेकिन फिर भी कुछ अच्छी चीजें मैं आपको बोलूं। अर्ली चाइल्डहुड, तीन तीन साल का जो बच्चा होता है, इनफॉर्मली हम नर्सरी केजी हमने देश में चल गए और उनको चलाए, पर बहुत बड़ा सेगमेंट है देश में जो अर्ली चाइल्डहुड का मिस हो रहा है, उसमें ठीक एजुकेशन नहीं मिल रही। ये पॉलिसी बात तो कहती है कि हम अर्ली चाइल्डहुड को अच्छा लेके आएंगे। ये पहली बार देश में कहा गया है कि मेन फ्रेम में हम तीन साल के बच्चे की एजुकेशन को लेके आएंगे, पर उसमें प्रॉब्लम है, उसमें मैं आगे बात करूंगा जो आप कमियों की बात कर रहे हैं। इसने कहा हम ब्रेकफास्ट देंगे, अच्छी बात है। इसने कहा पॉलिसी ने कि हम बच्चों को चॉइस बेस्ड सिस्टम बनाएंगे, अभी बहुत हार्ड स्ट्रीम्स नहीं, बच्चे इधर से उधर फ्लेक्सिबल कर, multiple entry Exit कर सकते हैं, ये अच्छी बात है।
Multiple entry exit options.
आ, अगर बीएड देखें, चार साल का बीएड करेंगे, ये अच्छी बात है। जो फाउंडेशन ईयर की बात की है, पांच साल का फाउंडेशन ईयर करने की बात की है, ये अच्छी बात है। लेकिन सवाल वहीं आ जाता है कि आप इसको करोगे कैसे, पहला। दूसरा, एक बड़ी खामी जो मुझे इसमें नजर आ रही है वो ये कि ये पॉलिसी गवर्नमेंट स्कूल सिस्टम पर देश को निर्भर करने की जगह प्राइवेट स्कूल सिस्टम पर निर्भर करने की बात ज्यादा कर रही है। ये इसकी बड़ी प्रॉब्लम्स है। गवर्नमेंट की ये जिम्मेदारी है कि अपने गवर्नमेंट स्कूल्स को इतना शानदार बनाए कि कोई भी पेरेंट अपने बच्चे को फीस देके प्राइवेट स्कूल में भेजने के बारे में मजबूर ना हो क्वालिटी एजुकेशन के लिए। ये पॉलिसी गवर्नमेंट स्कूल की जिम्मेदारी से भाग रही है।
क्या इसमें कुछ क्लैरिटी है आपके लिए कि Delhi के अंदर नई Education Policy को कब तक, कैसे, किस तरीके से आप बैठकर उसको इंप्लीमेंट करेंगे?
कोई कोई क्लैरिटी नहीं है। कुछ अच्छी विशफुल थिंकिंग्स हैं, जैसे कहा गया कि हम, मैंने अर्ली चाइल्डहुड की बात की कि हम हर बच्चे को अच्छी अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन मिले उस पर काम करेंगे, ये तो अच्छी बात है। लेकिन फिर आप कह रहे हो कि अच्छी अर्ली चाइल्डहुड देने के लिए तीन साल के बच्चे को अच्छी एक समान अच्छी एजुकेशन देने के लिए हम आंगनवाड़ी सिस्टम पे जाएंगे और उसके साथ साथ प्री प्राइमरी Education system पे जाएंगे, तो आज भी यही हो रहा है। तो आंगनवाड़ी में भेज के और प्री प्राइमरी में भेज के आप एक समान कैसे करोगे, है ना? आपको गवर्नमेंट स्कूल सिस्टम में प्री प्राइमरी सिस्टम को लागू करके वहां अच्छा क्वालिफाइड टीचर लाके आप बात करते तो सबको एक समान मिलता। क्या इस पॉलिसी को लिखने वाले लोग, अगर उनको लगता है कि ये एक समान शिक्षा की गारंटी ले सकती है, ये बात मानेंगे कि हाँ हम अपने बच्चे को आंगनवाड़ी सिस्टम में भेजने को तैयार हैं?
हम इसकी तैयारी करेंगे। अरे छह साल से तैयारी नहीं की आपने। आप छह साल बाद, वैसे तो चौंतीस साल बाद एक पॉलिसी आई, पर छह साल बाद एक पॉलिसी ला रहे हो, उसमें भी जो भाषा आप यूज कर रहे हो वो कह रहे हो कि हम इस पर आगे काम करेंगे, उसके तरीके निकालेंगे। अरे तरीके क्या निकालने? आप छह साल से आप तरीके नहीं निकाल पाए, फिर कब निकालोगे? 1966 से एजुकेशन पॉलिसीज में ये लिखा जाता रहा है कि हम छह परसेंट जीडीपी का एजुकेशन में लगाएंगे। इन्होंने भी यही लिखा है कि हम छह परसेंट लगाने के लिए राज्यों के साथ मिलकर काम करेंगे। बिल्कुल नहीं होगा। आप जब तक इस पर कानून नहीं लेके आओगे कि हम देश में ये नियम बनाते हैं, कानून बनाते हैं कि हर एक केंद्र सरकार और राज्य सरकार अपने जीडीपी का छह परसेंट एजुकेशन पर मैंडेटरी खर्च करेंगे, और आपने ऐसे कानून अलग बनाए हुए हैं, फिस्कल डेफिसिट, राजकोषीय घाटा कितना होगा, इस पर आपने कानून बना रखा है, आपने तय कर रखा है कि फिस्कल डेफिसिट इससे कम नहीं होने देंगे, तो एजुकेशन बजट भी इससे कम नहीं होगा, इस पर कानून बना दो।
जो बात हो रही है कि क्लास फिफ्थ से नीचे के बच्चे हैं उनको उनकी मदर टंग में पढ़ाया जाएगा, how do you see that step?
मुझे तो लगता है कि ये एक बहुत अच्छा कदम है। मैंने बहुत सारे देशों का मॉडल स्टडी किया है, वहां इस बात पे बहुत डिबेट हुई थी उस दौरान भी <coughs> कि कैसे होगा, और ये रिसर्च है कि मतलब फिफ्थ क्लास तक तो नहीं शायद, लेकिन वो दसवीं दस वर्ष की उम्र तक मातृभाषा में सिखाते हैं। और फिर ये कंपैरिजन भी कर, किया गया कि जिन बच्चों ने बचपन से, जन्म से अंग्रेजी सीखी, मतलब तीसरे साल की उम्र से अंग्रेजी सीखनी शुरू की, और जिन बच्चों ने दसवीं साल में अंग्रेजी सीखनी शुरू की, उनकी अंग्रेजी की क्षमता में पंद्रह सोलह साल की उम्र में कितना अंतर था। तो ये पाया गया कि दोनों बराबर थे, और कई मामले में जिस बच्चे ने अपनी मातृभाषा में फाउंडेशन किया उसका वो ज्यादा इंटेलिजेंट था। तो ये एक अच्छा कदम है और मुझे लगता है इसको बहुत ओपन रूप से देखना चाहिए। जो पॉलिसी है ये बोर्ड एग्जाम के फोबिया से बाहर नहीं निकल पाई है। आज दुनिया भर के प्रोग्रेसिव एजुकेशन सिस्टम्स, जिन कंट्रीज को हम डेवलप्ड मानते हैं, उन्होंने अपना Education system ऐसा कर रखा है कि वहाँ बोर्ड वोर्ड एग्जाम कुछ नहीं होता है। वहाँ केवल और केवल बच्चे का असेसमेंट होता है और कंटिन्यूस असेसमेंट होता है। आपने आज उसको सिखाया, उसको समझ में आया कि नहीं आया, उसका तुरंत असेसमेंट होता है। पूरे साल के मूल्यांकन को उठा के वो उसको अपग्रेड करते हैं। हमको लगता है कि तीन साल के अंत में तीन घंटे का एक एग्जाम लेंगे और उसमें हमको तय पता चल जाएगा कि बच्चे ने क्या सीखा नहीं सीखा। ये बहुत ऑर्थोडॉक्स तरीका है, फेल्ड तरीका है समझने का। मैं तो इसके बहुत खिलाफ हूं। अब ये पॉलिसी ये कह रही है कि साहब हम साल के अंत में एक एग्जाम तो करेंगे, उस पर हम नहीं मानेंगे, हम उसको इजी कर देंगे। अरे उसको इजी या टफ करने की बात नहीं है, बात यह है कि साल के अंत में तीन घंटे के एग्जामिनेशन सिस्टम से आप कुछ नहीं समझ सकते बच्चे के बारे में।
क्या ऑल्टरनेटिव है आपका, सजेशन क्या होता है इस पर? अगर आप
कंटिन्यूस इवैल्यूएशन। पॉलिसी में एक और खामी है कि एक तरफ हम कह रहे हैं कि हम उसकी बोर्ड परीक्षा कराएंगे, फिर कह रहे हैं जब बच्चा बोर्ड परीक्षा देके पास हो जाएगा तो फिर हम उसका एक नेशनल टेस्ट कराएंगे, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी होगी, उसके आधार पर उसके एंट्रेंस होंगे। अरे जब आप नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के जरिए एग्जाम करा रहे हो तो फिर ये बोर्ड की क्या जरूरत है? ये एग्जिट और एंट्रेंस और मल्टी डिसिप्लिनरी एक अच्छा आइडिया है, पर हमें यह समझना पड़ेगा कि ये एक प्रोग्रेसिव कदम है, इसीलिए मैंने कहा जब बच्चा एक साल कोर्स करके निकल जाए, बाद में कभी पढ़ना चाहे तो उसका एक साल की कोई वैल्यू होनी चाहिए और वो उसके एक साल को डिप्लोमा सर्टिफिकेट कुछ बोल सकते हो आप, जो अब बहुत सारे देश लागू कर चुके हैं, हम ही रह गए थे।
इंप्लीमेंटेशन की जो कम से कम बात है उसके बारे में क्या सोचते हैं?
लेकिन देश के सारे कॉलेजेस को, इंस्टीट्यूशंस को मल्टीडिसिप्लिनरी बनाना, ये मुझे थोड़ा सा बचकाना हरकत लग रही है। आईआईटी को बोलोगे कि आप फिल्म मेकर्स बनाओ, एक्टर्स बनाओ, एक्टिंग सिखाओ, और पुणे के एफटीआई को बोलोगे कि आप इंजीनियरिंग सिखाओ, आप एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी को बोलोगे आप बिजनेस मैनेजमेंट सिखाओ, आप आईआईएम को बोलोगे आप एग्रीकल्चर सिखाओ, खेती करना सिखाओ, तो कैसे होगा? मतलब आपको मल्टीडिसिप्लिनरी चाहिए और दुनिया भर में है, India में भी है और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज मल्टीडिसिप्लिनरी ही हैं, पर कुछ सेक्टर स्पेसिफिक रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं जो अपनी एक जर्नी के बाद एक बड़ी लेगेसी के साथ आगे चलते हैं और वो देश को एक बहुत अलग तरीके का टैलेंट देते हैं। आप उन सबको डाइल्यूट कर दोगे एक झटके में अगर आपने ये जिद की कि हम सबको मल्टीडिसिप्लिनरी बनाएंगे।
फॉरेन यूनिवर्सिटीज का जो बात हुआ कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज भी India में आ पाएंगी, उसको लेकर आपका क्या व्यू है? बहुत कुछ पॉलिटिकल ऑपोजिशन उसकी है लोगों की, पर मोटा मोटा काफी सारे लोग एटलीस्ट जो अफोर्ड कर सकते हैं इस तरह की यूनिवर्सिटीज को, उनके लिए ये काफी अच्छा होगा। आपको बाहर ना जाके आपको देश के अंदर ही उस तरह की एजुकेशन मिलेगी।
नहीं, बिल्कुल करना चाहिए और अफोर्ड की बात नहीं है, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज के साथ टाइप कराइए उनका। पर आज डीटीयू की, ट्रिपल आईटीडी की या जो बाकी Delhi यूनिवर्सिटीज, Delhi के सरकार के कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज हैं, उनमें मैं चाहूँगा कि हार्वर्ड के साथ, एमआईटी के साथ, ऑक्सफोर्ड के साथ में, कैम्ब्रिज के साथ में हमारे टाइप्स हों। आज मैं अपने टीचर्स को पढ़ने के लिए वहाँ भेज रहा हूँ, प्रिंसिपल्स को ट्रेनिंग के लिए। कल को वहाँ के साथ मेरा टाइप होगा तो वही क्वालिटी की एजुकेशन मुझको, मेरे टीचर्स को यहाँ मिलने लगेगी। तो ये तो एक अच्छा कदम है, लेकिन हम सिर्फ ऐसा ना सोचें कि उनको महंगा करना है, प्राइवेट के साथ ही टाइप करना है, वो गवर्नमेंट के साथ टाइप करेंगे तो अच्छा रहेगा।
ई एजुकेशन के बारे में, ई लर्निंग के बारे में एक एम्फेसिस है, बहुत जरूरी है आज के टाइम को लेकर। Delhi के सरकारी स्कूल के बच्चे अभी भी काफी बच्चे स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके पास जो ऑनलाइन क्लासेस हैं उसको अवेल करने के लिए कितना इससे बूस्ट मिलेगा और कहां कहां कमी है जिसको जरूर, जरूर करने, दूर करने की जरूरत है?
इसमें उसका कोई जिक्र नहीं है। ऑनलाइन Education system एक मजबूरी है, सॉल्यूशन नहीं है। अल्टीमेट सॉल्यूशन तो एजुकेशन का क्लास में ही जाके और फील्ड में जाके ही एजुकेशन है, स्कूल में जाके या कॉलेज में जाके और फिर फील्ड में जाके। ऑनलाइन तो मजबूरी है, अब हम भी कर रहे हैं। Delhi का मैं रोज़ रिव्यू कर रहा हूँ अलग अलग जोन्स में जाके, और लगभग लगभग मैं देख रहा हूँ 80% बच्चों के पास में ऑनलाइन सिस्टम की सुविधा है, 20% बच्चे अभी भी छूट जा रहे हैं। इसीलिए हमने अपने जो Delhi में काम शुरू किया है उसको हम ऑनलाइन नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं सेमी ऑनलाइन। मतलब 80% बच्चे ऐसे हैं जो ऑनलाइन इंस्ट्रक्शन ले लेते हैं, 10% 20% बच्चे ऐसे हैं जो अलग अलग स्कूल्स में जो हमने कहा है भाई अगर आपको ऑनलाइन सिस्टम अवेलेबल नहीं है आप स्कूल आ जाइए, आपके पेरेंट्स स्कूल आके आप अपनी वर्कशीट ले जाइए, फिर हमारे टीचर्स फ़ोन पे उनको इंस्ट्रक्ट कर देते हैं। तो ये हमारे टीचर्स ने बहुत अच्छे से मैनेज कर लिया है।
मनीष जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। Thank you so much, because it was very important कि आपसे थोड़ा समझा जाए कि ये नेशनल Education Policy में आपका क्या uh, है पूरा view, because you been one of the minister who has been very vocal about the education system in the country. So thank you so much for speaking to us, Manish Sisodia.